चमार चमार सिर्फ शब्द नहीं है बलकि भारत में जातिवाद और ब्रहमनवाद की क्रूरता को दिखाने वाला एक नाम है एक ऐसी कौम जिससे चमडे का काम करने के लिए मजबूर किया गया जूते चपल बनाने का मरे हुए जानवर की चमडी छिलने का काम उनसे करवाया गया लेकिन ये काम करते हुए भी चमारों ने इतिहास में वीर्टा के कई ऐसे किसे लिख डाले जिनकी कहानियां सद्यों तक सुनाई दियती रहेगी ऐसी ही वीर्टा का एक नाम है चमार रेजिमेंट चमार रेजिमेंट ने सेना की वो एक ऐसी ठुकडी थी जिसने अपने अदम में सहास की बदोलत भारत की मुक्ती के लिए सब कुछ नियोचावर करते हुए वीर्ता का ऐसा इतियास रचा जो फिर कोई नहीं दोरा सका जैभी मैं हूँ सुमिछ चोहान और आप देख रहे हैं The Newsweek आईए मेरे साथ मैं आपको लेकर चलता हूँ चमार रेजिमेंट की सच्ची और असली कहानी की ओर आप जब टेवी पर कदमताल करते हुए भारतिय सेना के जवानों को देखते हैं तो आपका सीना अपने आप ही चोड़ा हो जाता है होना भी चाहिए क्योंकि हम सब भारतिय हैं और हमें अपनी सेनाओं पर गर्व है इसे सेना के बीच आपने मराथा, राजपुताना राइफल्स, राजपुत रेजिमेंट, जाट रेजिमेंट, सिक डोगरा नागा और गोर्खा रेजिमेंट को भी देखा होगा लेकिन क्या कभी आपने चमार रेजिमेंट को देखा है आपका जवाब होगा नहीं लेकिन क्यों नहीं देखा आज तक आप चमार रेजिमेंट का नाम क्यों नहीं जान पाए क्या सच में कोई चमार रेजिमेंट थी या ये सारी बाते सिर्फ अफवाँ हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि चमार रेजिमेंट की कहानी कोई कपोल कल्पित कहानी नहीं है बलकि एकदम सची और असली कहानी है चमार रेजिमेंट ने इत्यास में शांदार काम किया ये ऐसी कहानी नहीं है कि किसी ने अपने गंतों में रच दिया और कह दिया कि इतियास में हुआ था बलकि इसके साक्षे हैं ये एकदम सची कहानी है लेकिन इतियास में ऐसा क्या हुआ था कि चमार एजिमेंट को बंद कर दिया गया चमार रेजिमेंट को बंद करने की पीछे की जो कहानी है वो भी अपने आप में बेहद दिल्चस्प है एक अक्टूबर 2023 को हर्याना के हासी में चमारो की वीरता की सबसे बड़ी निशानी चमार रेजिमेंट के पहले समारक को बनाये गया ये चमार रेजिमेंट समारक इतिहास के उनपन्णों को खोलता है जिन में चमारो की वीरता की शोरी अगाठा लिखी हुई है दूसरे विशव युद में चमार रेजिमेंट ने अदम में साहस का परिच़ दिया था दूसरे विश्व युद्ध में बुरी तरह घिरी ब्रिटिस सरकार ने थल सेना में अलग से चमार रेजिमेंट बनाई थी इस चमार सेना को तीन साल तक काम करने दिया गया साल 1943 से 1946 तक चमार रेजिमेंट ब्रिटिस सेना में रही एक मार्च 1943 को उत्रप्रदेश की मेरट चावनी में ये रेजिमेंट स्थापित की गई थी लेकिन इसका मुख्याले मध्यप्रदेश के जबलपूर में बनाए गया था इससे पहले एक साल तक ये दूसरी पंजाब रेजिमेंट की 27 वी बटालियन के रूप में ट्रायल यानि की इम्तहान के तोर पर रखी गई थी ये पहली मार्शल हिस्ट्री है चमार जाती की पूरे देश में एक बहुत बड़ी जाती है और उस जाती की अभी तक कोई मार्शल हिस्ट्री नहीं थी चमार रेजिमेंट उसकी पहली मार्शल हिस्ट्री है जो सेकिंड वल्ड वार के दोरान जिन को हम जातीयों को हम मार्शल कास्ट के नाम से जानते हैं अंग्रेजों ने 27 वी बटालियन में सिर्फ चमार जाती के जवान ही भरती किये थे क्योंकि अंग्रेज ये देखना चाहते थे कि क्या चमार जाती के लड़ा के युद्ध लड़ने में काबिल हैं जब चमारों ने हत्यारों की ट्रेनिंग और शारिरिक बल से खुद को साबित कर दिया तब अंग्रेजों को यकीन हो गया कि चमार जैसे जानवर की चमडी छील डालते हैं वैसे ही दुश्मन की चमडी भी छील डालेंगे इसके बाद 1943 में चमार रेजिमेंट की स्थापना की गई इस रेजिमेंट के गठन के कुछी दिनों में दूसरा विश्वयुध तेज हो गया उसका असर एशिया तक भी पहुँच गया और चमार रेजिमेंट को इसमें उतार दिया गया उस समें दलितों की अंग्रेजी फोज में महार रेजिमेंट, मजहबी या रामदस्या रेजिमेंट और चमार रेजिमेंट मोजूद थी दूसरे विश्यु युद्ध में इन सभी रेजिमेंट ने हिस्सा लिया और अपनी वीरता की ऐसी वारत लिखी कि अंग्रेज भी हरान रह गए एक hidden history थी एक erased history थी जो की trace की गई है जीनियू जैसी जगा से तो एक इस वात का मुझे भी संतोष है कि एक ऐसी कौम जिसकी अभी कोई martial history ही नहीं थी वो निकल के सामने आई है इसकी जो military का history division है उससे primary इसके जो source थे इसकी जो war diaries थी वो मिली है और इसकी monthly intelligence reports मिली है और और भी दूसरे बहुत सारे primary source मिले हैं तो एक तरह से authentic history निकल के आगी है चमार रेजिमेंट के युधा जंग की जिस भी मैदान में जाते वहाँ अपनी फतह का पर्चम लहरा देते चमार रेजिमेंट की पहली बटालियन को सबसे पहले युध लड़ने के लिए असम के गुहाटी भीजा गया इसके बाद इंफाल, कोहिमा और रंगून यानि म्यानमार तक इस सेना को लड़ाई लड़ने के लिए भीजा गया क्योंकि इसके लड़ा के बेहत वीर थे इस बटालियन के 42 जो जवान हैं वो दूसरे विश्वयुद में शहीद हुए थे और साथ जवानों को वीरता पुरुषकार से भी नवाजा गया था ये लोग इतने बहादुर थे कि इनकी पहली बटालियन को बैटल ओनर ओफ कोहिमा से भी नवाजा गया था दूसरे विश्वयुद के बाद महार रजीमेंट को तो बनाए रखा गया जबकि मज़भी एंड रामदसिया रजीमेंट का नाम बदल कर सिख लाइट इंफेंट्री कर दिया गया लेकिन इससे पहले अंग्रेजी सरकार ने चमार रजीमेंट को दुनिया की सबसे ताकतवर फोज के सामने लड़ने के लिए भीज दिया उस समय दुनिया की सबसे शक्तिशाली माने जाने वाली जापान की फोज को भी चमार रजीमेंट ने धूल चटा दी थी जंग के मैदान में चमरवन्स के युधाओं ने दुश्मनों को ऐसे उधिड कर रख दिया जैसे उनके पुर्खे जानवर की चमडी उधिड देते थे दुश्मन उनके सामने धर्रा उठते थे इस युद्ध में चमार रेजिमेंट की बहदूरी को देखते हुए सेना सम्मान से नवाजा गया चमार सेना की वीरता को देखते हुए चमार रेजिमेंट को बैटल ओनर ओफ कोहिमा से भी नवाजा गया आप आप देख लीजिये की इंगलेंड दोरा लड़ाई गई सब ही लड़ाईयों में सबसे घातक लड़ाई जो निकल के आई है वहां एक सर्वे हुआ था इंगलेंड के अंदर वो सर्वे जो है उसमें वाटरलू की लड़ाई थी उसमें और बहुत साइ लड़ाईया थी इंगलेंड ने पूरी दुनिया में जो भी लड़ाईया लड़ी है उसमें सबसे घातक लड़ाई जो है वो बैटल ओफ कोहिमा है और उस बैटल ओफ कोहिमा में जो रजिमेंटे लड़ रही थी उसमें चमार रजिमेंट भी एक थी और जिन जिन रजिमेंटों ने वहां लड़ाई लड़ी थी उनको Battle Honor of Kohima Award दिया गया है, जो Kohima के War Memorial के ओपर दर्ज है, पूरी लिस्ट है, तो उस लिस्ट को अगर आप देखेंगे, तो उस लिस्ट में एक चमार रेजिमेंट भी है, तो ये इसका सबसे बड़ा प्रमान है कि वो चमार रेजिमेंट जो है, वो ए अधरी से लड़ी थी। आजाद हिंद फोज चे लड़ने सिंगापूर भीज दिया गया। उस समय निताजी सुबाश्यंदर बोस के अगवाई में आजाद हिंद फोज देश की स्वतंतरता की लड़ाई लड़ रही थी। अब चमार रेजिमेंट के सामने ये दुविदा थी कि वो कैसे अपने ही भाईों पर जो देश के अजादी की जंग लड़ रहे हैं उन पर गोली चलाए। पूरील ने इस अंग्रेजी साजिश को समझते हुए विद्रो कर दिया और आजाद हिंद फोज की सेपाईयों पर गोली चलाने से मना कर दिया। और उन्होंने अपनी आर्मी को यानि जो उनकी टुकडी थी उसको आजाद हिंद फोज के साथ मिला कर अंग्रेजों के खिल नहीं देशवासियों को मरवाने के आदेश के चलते अंग्रेजों के साथ भगावत की और सुभाश चंडर के साथ आयने में शामिल हो गई। याद रखने वाली बात ये भी है कि चमार रेजिमेंट सेना की कलोती ऐसी रेजिमेंट है जिसने अंग्रेजों से विद्रो करत कुछ म्यामार और थाइलेंड के जंगलों में भटक गए जो पकड़े गए उन्हें मोत के घाट उतार दिया गया कैप्टन मोहललाल कुरील को भी युदबंदी बना लिया गया देश में अंग्रेजों के खिलाव जबर्दस आंदोलन हुए और हर मोर्चे पर नाकाम रहने वाली बिटिस सरकार ने नेताजी सुभाशनर बोस को वोर क्रिमिनल घुशित कर दिया और उनके साथ ही चमार रेजिमेंट पर भी प्रतिबंद लगा गया देवकराम नाम का एक सैनिक है देवकराम गबाद इन्होंने वहां दो अपिस्तों पे गोल्ली चलाई है यह व्हाई डाइरी में भी है और यह मंकली सीक्रिकिर्ट इंट्यलिजेटंस रिपोर्ट्स में भी बुडन एस किर्वी कुछ ऐसा नाम है पूरा नाम है भूल रहा हूं ये उस समय अंग्रेज ओफीसर थे उसके नेतरतब में एक टूप मनाया गया उस टूप को जिम्मेवारी दी गई कि जंगल में जाके इसको ढूंडो तो वो बहरां गैंटे कि उनना मशक्कत के बाद उसक को जेल की सजा हुई है उसके बाद उनको को को गिरतिया गया और बहुत सचैनिको को गिरफतार कर जेल में डाल दिया गया कैप्टेन कुरील भी कई साल तक जेल में रहे और आकिरकार देश के आज़ादी के साथ उनने भी रहाइब ली कैटन कुरिल बाद में 1952 में उन्नाव की शफीपुर विधानसवा सीट से विधायकी बने चमार रेजिमेंट में हर्याना के चुन्रिलाल, जोगी राम और धर्म सिंग भी शामिल थे चमार रेजिमेंट के ज़्यादतर वीर अब इस दुनिया में नहीं रहे लेकिन उनकी कहानिया आज भी अमर हैं इन वीरों के परिवार अपने पुर्खों को याद करके जोश से भर जाते हैं उन्होंने मुर्थी लगा रखी थी तो एक अंग्रेज ने उसको ठोकर मार दी थी तो उन्होंने फिर आके इतना उनको महसूस हुआ उन्होंने फिर उनको मुखा देखके गोलियों से बुन दिया था जिन बहादुरों की बदोलत देश को आजादी मिली उन बहादुरों की याद में आजादी के बाद भी चमार रेजिमेंट को बहल नहीं किया गया हलांकि इन बहादुर जंग्जों को दोबारा सेना में शामिल करने की मांग लगातार उठ रही है चमार रेजिमेंट पर अब स्मारक बन रहे हैं चमार रेजिमेंट के वीरो पर किताबे लिखी जा रही है और इन पर पीएजडी भी हो रही है हवलदार सुल्तान सिंग ने चमार रेजिमेंट और अनुसूचित जातियों की सेना में भागिदारी शीर्षक से किताब लिखी है दूसरी किताब सतनाम सिंग ने चमार रेजिमेंट और उसके बहादुर सैनिकों के विद्रों की कहानी उनी की जबानी नाम से किताब लिखी है जैसे जैसे इतियास बाहर आ रहा है वैसे वैसे इस रेजिमेंट को बहाल करने की मांग भी तेज हो रही है सियासी हलकों में भी ये आवाज जूटती रही है राश्ट्य अनुसूचित जाती आयोग भी इसका संग्यान लेच चुका है दरसल जानकारों का मानना है कि दलित किसी भी विशम प्रिस्थिती में रह लेते हैं जातिवाद के कारण उन्होंने जाने कितनी ही पीडा जहीली है उतनी कठिनायों में शायद ही कोई और जीवन जी सके जितनी कठिनायों में ये लोग रहते हैं फिर भी इनकी रेजिमेंट सेना में बहाल क्यों नहीं की जा रही आसादी की बाद से चमार रेजिमेंट बहाल किये जाने की आवाज कई बार उठाई गई लेकिन हर बार ये आवाज दब कर रह गई दलित इस रेजिमेंट को बहाल करने के लिए कई राज्यों में प्रदशन कर चुके हैं नवंबर 2015 में ततकालिन रक्षा मंत्री मनोहर परिकर ने लिखा था कि वो मामले की जाच कर रहे हैं उन्होंने प्रधान मंत्री और ग्रेमंत्री को पत्र लिखकर मांग की थी कि पाठ्य पुष्टकों में चमारो की गोरव गाथा को शामिल किया जाए लेकिन आस्वाशन के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ पंदरा तो फाइले मिली हैं उसके बाद जो छोट-छोट और मिले हैं स्केंडरी और प्राइमरी तो उसके अवाले से जो मिल रहा है वो विद्रो का तो एक है देवकराम जी बाला और दूसरा 47 सैनिकों का है जब इनके हत्यार शीने जाने लगे 1946 में तो इन्होंने मना कर दिया कि वही हम करेंगे तो इन्होंने बहां गोली चल गई थी यह भी लेकिन यह भी सारा औरल से है अच्छा दूसरी बात जो मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि प्रैमरी सोर्स में लिखा है कि देवकराम ने गोली मार दी दो सैनिकों को तो मजदार बात जहें कि जो वार डायरी है जो मंतली सीक्रेट इंटेलिजेंस रिपोर्ट है उसमें यह कहीं भी नहीं लिखा कि इसने क् बता रहा तो आर्मी ओफिसरों के इंटर्विव किये हैं तो वह बोले कि कभी भी जो थे अंग्रेज जो थे वो कभी भी यह नहीं बताते थे कि इसने विद्रो कर दिया है वह हमेशा जहीं बताते थे कि यह पागल था इसका मानसी किस्तम तुलन कराब हो गया ज़ा वह इंसिडेंट हो गई दो सयनिकों को गोली मार दी गई तो उसको फिर जिन्दा सयनिक हैं चुनिलाल जी वो बता रहे हैं कि वही वो मेरा फ्रैंड था और उसको जो है उसने इस तरह गोली चलाई है उसने अजाद हिन्ध फो VAAD के नारे लगाए है और वह बाकि स बीजेपी अनुसूचित मोर्चा से जुड़े दलित नेता शांत प्रकाश जाटव ने अक्टूबर 2015 में केंद्र सरकार से इस रेजिमेंट की बाली की मांग की थी जाटव के मुताविक 30 दिसंबर 1943 को नेताजिस सुबाश शंडर बोस ने अंडमान निकोबार को अंग्रेजों से आजाद कराया था इसमें चमार रेजिमेंट का भी हम्योगदान था इसके सैनिकों को बागी घुशित कर अंग्रेजों ने 1943 में जेलों में बंद कर यातनाय दी लेकिन चमार रेजिमेंट को बहाल करने की मांग कब पूरी होगी इस बात का जवाब किसी के पास नहीं है चमार रेजिमेंट को तो अंग्रेजी सरकार ने बंद कर दिया लेकिन इसकी वीरगाथा ने तो मिटा पाए और ना ही किसी से च्छपा पाए चमारो की वीरता की ये कहानिया जमीन फाड़कर सामने आ रही है यहां तक कि daikum EQ ये किताब की बात तो दूर की बात है जो अंग्रेज़ जो अंग्रेज हिस्टोरियन है जा फिर बड़े आर्मी ओफिसरों ने भी लिखी है उन सारी ही किताबों के अंदर चमार रेजिमेंट का सिर्फ एक पैरा मिलता है इतने में बनी इतने में तूट गी तो इसके ओपर तो कोई एक चैप्टर तक नहीं है मतलब इसके ओपर तो क तो इसकी इडन हिस्ट्री जो है वो मेरी पीएसडी के मादयम से निकली है लेकिन कोई भी रिसर्चर क्लेम नहीं कर सकता कि यही संपूर्ण है हो सकता है किसी आर्काइज में हमारी रीच ना हुई हो वहां कोई और फाइले अभी हो जा सबसे बड़ी बात जो जो मेरा भी म चमार रेजिमेंट अपने आप में उससे जाती के साहस को दिखाने के लिए काफी है जिसने इतियास में बहुत कुछ साहा है चमार रेजिमेंट की बाहली की मांग होती रही है लेकिन अभी तक इसको बाहल नहीं किया गया है ऐसे में चमार रेजिमेंट को लेकर जो लोग अंदोलन कर रहे हैं उनका कहना है कि वो जब तक किस रेजिमेंट की बहाली नहीं होती तब तक वो अंदोलन करते रहेंगे लेकिन बहाली हो या ना हो चमार रेजिमेंट की कहानी हमेशा हम सब को प्रेरित करती रहेगी कि कैस अपने लोग जो हैं वो अजादी के लड़ाई में शामिल हुए और उन्होंने अजादी के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया इस कहानी पर इस वीडियो पर आपकी क्या राय है चमा रेजिमेंट के बारे में क्या आप पहले से जानते थे या क्या कुछ आपको नया सीखने को मिला इस बारे में आप अपनी राय कमेंट के जर्याम तक पहुचा सकते हैं आप से अपील है कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को अन्ने लोगों के स्टार्ट शेयर जरूर करें मेरा नाम सुमिट शौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे है मेरे सयोगी मोहित अगले किसे वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों तब तक आप देखते रही है दे न्यूस बीक साथ ही अगर आपको दे न्यूस बीक का काम पसंद है और आप चाते हैं कि हम यू ही अमबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR को स्कैन करें और न्यूस बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जरिये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID न्यूस बीक अट दे रेट यस बैंक पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है न्यूस बीक फाउंडेशन अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640 IFSC कोड है YESB-0000-235 बैंक का नाम YESBANK है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 859579-4224 पर वाट्सेप करें